kiran bedi पूर्व IPS, Puducherry की पूर्व उपराज्यपाल, IIT Delhi से PhD धारी, मैग्सेसे अवार्ड विजेता। बड़ी बड़ी कहानियां सुनी हैं कि कैसे किरण बेदी ने पुलिस सर्विस में रहते हुए उस वक्त की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की कार खिंचवा दी थी। लेकिन अब बीजेपी नेता की पहचान रखने वाली किरण बेदी सूचना क्रांति के युग में सोशल मीडिया पर सही गलत की परख करने में गच्चा खा जाती हैं। उनका एक हालिया ट्वीट इसका उदाहरण है। किरण बेदी ने 11 मई को एक वीडियो ट्वीट किया। वीडियो में दिख रहा है कि कैसे एक शार्क समंदर के बीचों बीच उछलकर एक हेलीकॉप्टर को दबोच लेती है। पास में एक नाव में खड़े कुछ लोगों की जान हलक में आ जाती है। वीडियो के नीचे लिखा था, नेशनल ज्योग्राफिक चैनल ने इस दुर्लभ वीडियो के लिए $1 मिलियन खर्च किए। गजब वीडियो है। लेकिन गच्चा ये हो गया कि किरण बेदी ने जो वीडियो शेयर किया वो असली नहीं था, रियल वीडियो नहीं था। यह एक फिल्म का सीन है जिसे पूर्व IPS ने असली वीडियो समझकर ट्वीट कर दिया, जबकि वीडियो देखकर भी ये एक बार तो ये संदेह होता है कि ये असली नहीं लग रहा। खैर, सोशल मीडिया की जनता ने किरण बेदी को उनकी गलती समझाने में देर नहीं की। एक यूजर ने ट्वीट किया, लिखा कि अगर किरण बेदी ट्विटर से दूर रहती तो हम उन्हें एक लेजेंडरी IPS के तौर पे तो कम से कम याद रख पाते। एक अन्य यूजर ने ट्वीट किया, लिखा कि मैम शुक्रिया, आप तमाम उन लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत हैं जो IAS IPS की तैयारी कर रहे हैं। आपको देखकर उन्हें कॉन्फिडेंस आता है कि अगर आपके IQ वाला ये एग्जाम निकाल सकता है तो वो क्यों नहीं। ये किरण बेदी पर एक तरीके से यूजर्स ने तंज कसा ये वीडियो शेयर करने के लिए। एक अन्य यूजर ने एक कार्टून का स्क्रीन ग्रैब शेयर करते हुए लिखा कि हॉरिबल मैम, ये बहुत ही डरावना है। एक ऐसा ही इंसिडेंट, एक ऐसा ही वाकया बंगाल की खाड़ी में भी हुआ है। एक अन्य यूजर ने ट्वीट किया, लिखा कि हम 1980 के अल्ले पल्ले आपको देखते हुए बड़े हुए हैं, आपको हमेशा प्रेरणा का स्रोत माना है। आप ये बताइए कि आपका अकाउंट हैक हो गया है या आप वास्तव में इस तरह के वीडियो शेयर कर रही हैं। यानी कुल मिला के सोशल मीडिया यूजर्स ने किरण बेदी के इस तरह के वीडियो ट्वीट करने को जमकर ट्रोल किया और सवाल भी उठाए कि एक पूर्व IPS का, एक इतनी वरिष्ठ नागरिक का जो तमाम पदों पर रह चुकी हैं, उनका किसी वीडियो की सत्यता जांचे उसे ट्वीट करना कितना सही है। उधर डैमेज कंट्रोल करने के चक्कर में किरण बेदी ने एक और ट्वीट किया जिसका इंप्रेशन और भी गलत चला गया। उन्होंने लिखा, इस बहादुरी वाले वीडियो का सोर्स सबके सामने है और ये फैक्ट चेक का मसला है। इसका ऑथेंटिक सोर्स जो भी हो, लेकिन ये डरावना और तारीफ लायक वीडियो है। फिर इसे भले ही मैन्युफैक्चर किया गया हो, इसे विरोध के इतर जाकर देखिए। सोशल मीडिया पर उनके इस जवाब को भी ट्रोल किया जा रहा है कि अपनी गलती मान लेने की बजाय किरण बेदी बातों को गोल गोल घुमाने में लगी हैं। खैर, ये पहली बार नहीं है जब किरण बेदी ने इस तरह का कोई फेक वीडियो असली समझकर शेयर किया है। 4 जनवरी 2020 का उनका एक ट्वीट देखिए।
इस ट्वीट में दावा है कि ब्रह्मांड में सूर्य के आसपास से ओम की ध्वनि निकल रही है। बताने की जरूरत नहीं है कि यह जानकारी गलत थी और गूगल करने पर आपको इससे जुड़े भतेरे फैक्ट चेक मिल जाएंगे। NBT online की रिपोर्ट।